नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। बिहार में ठंड बहुत है और इस ठंड का असर यहां की राजनीति पर भी पड़ रहा है। अब देखिए ना, कुछ महीने पहले या कुछ दिनों पहले तक JDU और आरजेडी के बीच में जो रिश्ते थे वो काफी गर्मजोशी वाले रिश्ते थे, लेकिन आज के दौर में देखें तो ये रिश्ते काफी ठंडे हो चुके हैं। और इसके पीछे की वजह कोई और नहीं बल्कि आरजेडी के विधायक और पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह का वो बयान है जो नीतीश कुमार को अपशब्द कहता है। JDU की तरफ से लगातार सुधाकर सिंह पर कार्रवाई करने की मांग हो रही है, लेकिन आरजेडी की तरफ से इस तरह के कोई संकेत अभी तक मिले नहीं है। और इस कार्रवाई में जो जो देरी होती जा रही है वैसे वैसे दोनों पार्टियों के बीच रिश्ते ठंडे होते जा रहे हैं। सुधाकर सिंह ने जो कहा उस पर तेजस्वी यादव का भी बयान आ चुका है और तेजस्वी यादव ने स्पष्ट तौर पर कुछ नहीं कहा, सुधाकर सिंह का नाम तक नहीं लिया और कहा कि ऐसे तत्व जो हैं वो बीजेपी के एजेंडे पर काम कर रहे हैं। सुधाकर सिंह का भी यही कहना है कि उन्होंने तो मेरा नाम ही नहीं लिया। और उसके बावजूद सुधाकर सिंह की तरफ से नीतीश कुमार और सरकार पर हमले जारी है। अब सवाल है कि आरजेडी सुधाकर सिंह पर कार्रवाई क्यों नहीं करना चाह रहा है, या करना भी चाह रहा है तो इतनी देरी क्यों हो रही है? क्योंकि सुधाकर सिंह आरजेडी के विधायक हैं और उन पर कार्रवाई पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ही कर सकते हैं। तो राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव तो अभी यहां है नहीं, सिंगापुर में स्वास्थ्य लाभ कर रहे हैं। हालांकि सुधाकर सिंह का कहना है कि उनको इस पूरे पूरे प्रकरण की जानकारी है। और दूसरी कार्रवाई हो सकती है विधानसभा की जो कमेटी होती है, आचरण कमेटी, उसके तहत यह कार्रवाई की जा सकती है। पर एक बात ध्यान देने की है कि नीतीश कुमार सब कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं, पर इस तरह का अपमान वो बर्दाश्त नहीं करते हैं। इसका उदाहरण भी है, आपको याद होगा कि 2013 में जब बीजेपी से रिश्ता उन्होंने खत्म किया था तो कारण थे नरेंद्र मोदी। लेकिन इसकी पृष्ठभूमि पहले से ही तैयार होनी शुरू हो गई थी और नरेंद्र मोदी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो बिहार में नीतीश कुमार कैबिनेट के कुछ मंत्री चोरी छिपे उनके आ, उनका जन्मदिन बनाते थे ताकि नीतीश कुमार को चिढ़ हो इससे, और होते होते ऐसा हुआ कि रिश्ता टूट गया। उसी प्रकार 2017 में जब पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी ने एक बार कह दिया कि तेजस्वी यादव को जनता मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाहती है, और भी कई मामले थे, लेकिन यह भी एक प्रमुख बात थी। उस समय तो कहा ही जाता था कि सत्ता के दो धूर बन गए, दो धुरी बन गए थे, एक दस सर्कुलर रोड और एक एक अन्य मार्ग, तो वो भी एक कारण था। अभी जो बीजेपी से रिश्ता तोड़ा है नीतीश कुमार ने, उसमें बहुत पीछे जाने की जरूरत नहीं है आपको। इसी साल मार्च में जब बीजेपी ने उत्तर प्रदेश में जबरदस्त बहुमत पाया, उसके बाद बिहार में बीजेपी विधायकों का दिमाग भी सातवें आसमान पर था और विधानसभा सत्र के दौरान विधानसभा चैम्बर में नीतीश कुमार बैठे हुए हैं और बाहर बीजेपी के विधायक ये कहे पाए जाते थे कि अब जो है बिहार में बीजेपी का मुख्यमंत्री होना चाहिए, और तमाम तरह की बातें नीतीश कुमार को लेकर होते होते आप देखिए जुलाई आते आते रिश्ता टूट गया एक बार फिर से बीजेपी से। अब महागठबंधन में फिर आए हैं नीतीश कुमार, तो जिस तरीके की बातें सुधाकर सिंह ने कही है और उस पर जेडीयू की तरफ से जो प्रतिक्रिया आई और जो जो कड़ा कड़ी प्रतिक्रिया आई, उसके बावजूद भी कार्रवाई न होना निश्चित तौर पर इनके बीच के रिश्तों को ठंडे बस्ते में जाते हुए हम देख रहे हैं। और ये बहुत ज़्यादा दिन अगर ऐसा ही चलता रहा तो मकर संक्रांति के बाद बिहार में कुछ इस तरह की बातें सामने आनी शुरू हो जाएगी। जैसा कि आमतौर पर अभी से लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि क्या बिहार में फिर से सरकार बदलेगी। सरकार तो खैर यहां नहीं बदलता है, यहां गठबंधन बदल जाता है। तो क्या ये संभावना है? इस बात को लेकर चर्चा पूरे जोर शोर से है। अब फैसला तेजस्वी यादव को करना है कि सुधाकर सिंह पर वो क्या कार्रवाई करते हैं, और सुधाकर सिंह पर कार्रवाई करना कोई आसान बात भी नहीं है। सुधाकर सिंह आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे भी हैं और जिस मुद्दे को लेकर वो उन्होंने प्रहार किया है मुख्यमंत्री पर, वो मुद्दा किसानों से जुड़ा हुआ है। तो एक तरफ आप देखिए कि अगर आरजेडी कार्रवाई करती है सुधाकर सिंह पर तो सुधाकर सिंह हो जाएंगे हीरो, नहीं करती है तो नीतीश कुमार हो जाएंगे नाराज। तो ये दुविधा की जो स्थिति बनी हुई है, यही वजह है कि इस कड़ाके के ठंड में इन दोनों के बीच के रिश्ते जो हैं वो भी काफी ठंडे हो गए। दोनों का मतलब दोनों पार्टियों के, आरजेडी और जेडीयू के, काफी ठंडे हो गए हैं। लेकिन इसमें गर्मजोशी भरनी जरूरी जरूरी भी है। निश्चित तौर पर आज जगदानंद सिंह ने कहा कि प्रधानमंत्री बनना है अगर नीतीश कुमार को तो उन्हें देश की यात्रा करनी पड़ेगी। निश्चित तौर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह बात कही थी कि बजट सत्र के बाद वो देश की यात्रा पर निकलने वाले हैं ताकि बीजेपी के खिलाफ विपक्ष को एकजुट किया जा सके। तो अभी तो फिलहाल जो स्थिति है वो सब कुछ अटका हुआ है सुधाकर सिंह के मामले को लेकर। देखिए इसमें क्या कार्रवाई होती है, उस पर आगे की राजनीति तय होगी। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।